दोस्तों आप ZTV का मोस्ट पॉपलर सीरियल काशी बाई बाजी राव बल्लाल तो देखी रहे होंगे जो कि आज दर्शकों की पहली पसंद बन गया है जिसमें अभिनेत रीरिया शर्मा काशी का किरदार बेहद खूबसूरती से निभाती नजर आ रही है जिसकी वज़े से द जानते होंगे इसलिए आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको इन ही सब सवालों के जवाब देने वाले हैं तो अगर आप भी इन सवालों के जवाब जानना चाहते हैं तो बने रहे हमारे साथ इस वीडियो के अंध तक लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अभिनेत र पारमभिक शिक्षा नागपूर से हासल की हलाकि अपनी उच्च सिक्षा के लिए वो मुंबई विश्विद्याले सनाता की पढ़ाई करने के लिए मुंबई चली आई वही बात करें के करियर के बारे में तो बता दें कि रिया शर्मा ने अपने करियर की शुरुआत कॉलेज के दौरान मॉडलिंग से की थी इन्होंने ट्रॉपिकाना जूस, कैटबरी पर्क, आदी के लिए कई टेलिविजन विग्यापन भी किये और फिर साल 2018 में सब टीवी पर प्रसारित धारवाहिक साथ फेरों की हेरा फेरी से फर्स डेब्यू किया जिसके बाद ये महराजा की जैहो और पिंजरा खूबसूर्ती का जैसे सीरियल में भी काम किया है और अब वर्तमान में ये काशी बाई बाजी राव बलाल में काशी का किरदार निभाते हुए नजर आ रही है जहां अपनी आक्टिंग से दर्शकों को दीवाना बना रही है जिसके चलते इनका ये सीरियल खूब टी आर पी बटोर रहा है लेकिन बात करें इनकी रियल लाइफ मदर के बारे में तो उनका नाम प्रतिमा शर्मा है जो की एक हाउस वाइफ है और लाइम लाइट में ना के बराबर रहने की ही शौकीन है ये घर पर रहकर ही अपने परिवार को समभालती है साथ ही इनकी हर छोटी से छोटी चीज का हमेशा ध्यान रखती है और इनके साथ एक फ्रेंड की तरह ही रहती है वही रिया शर्मा भी अपनी माता के साथ काफी अच्छा बॉर्ण शेयर करती है बता दे अभिनेत्री रिया शर्मा अपने इस मुकाम तक पहुँचने का हिकदार सिर्फ और सिर्फ अपनी माता को देती है जिन्होंने इनका हमेशा साथ दिया और इनके हर फैसले में इन्हें सही और घलत का फर्क समझाया वही बता दें इनकी मदर रिस्पॉंसबल होने के साथ साथ बेहद खूबसूरत भी है ये बनारसी साड़ी और बिंदी में बेहद ही खूबसूरत लगती है जहाँ अपने बालों में घज्रा लगाती है साथ ही इनके नैन नक्ष भी बहुत खूबसूरत है जो इनकी खूबसूरती में चारचान लगा देंगे जैसा कि आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं वेल दोस्तों आप अभी ने इतरी रिया शर्मा की रियल लाइफ मदर के बारे में जानकर क्या कहना चाहेंगे आप हमें अपनी राए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही टीवी इंडस्ट्री से जुड़े ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले